केंद्र सरकार ने प्याज की बढ़ती कीमतों पर लगाम लगाने के लिए बड़ा कदम उठाया है। उसने बफर स्टॉक से थोक मार्केट में प्याज की बिक्री तेज कर दी है। उसे उम्मीद है कि बफर स्टॉक से अधिक मात्रा में प्याज जारी करने पर मार्केट में इसकी उपलब्धता बढ़ेगी। इससे रिटेल price में गिरावट आएगी। साथ ही सरकार देश भर में पैंतीस रुपये किलोग्राम की दर से प्याज बेचने की योजना पर भी काम कर रही है। हालांकि अभी मार्केट में प्याज काफी महंगा हो गया है। पिछले कुछ हफ्तों से प्याज साठ रुपये किलोग्राम बिक रहा है, जबकि अगस्त की शुरुआती दिनों तक प्याज का का रेट पैंतीस से चालीस रुपये किलोग्राम था। उपभोक्ता मामलों की सचिव निधि खरे ने सोमवार को कहा कि केंद्र ने दिल्ली और अन्य प्रमुख शहरों के थोक बाजारों में अपने बफर स्टॉक से भारी मात्रा में प्याज जारी करना शुरू कर दिया है। साथ ही उसने देश भर में सब्सिडी वाले खुदरा प्याज की बिक्री भी करेगा। इसके लिए विस्तार से योजना बनाई जा रही है। खरे ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि हमें निर्यात शुल्क हटाए जाने के बाद कीमतों में उछाल की आशंका थी। हालांकि अभी हमारे पास प्याज का चार दशमलव सात लाख टन बफर स्टॉक है। साथ ही इस बार खरीफ प्याज का रकबा भी बढ़ा है। ऐसे में हमें उम्मीद है कि प्याज की बढ़ती कीमतों पर ब्रेक लगेगा। निधि खरे ने कहा कि सरकार पूरे देश में पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम की सब्सिडी दर पर प्याज की खुदरा बिक्री बढ़ाने की योजना बना रही है, जिसमें उन शहरों पर ध्यान केंद्रित किया जाएगा जहां कीमतें राष्ट्रीय औसत से अधिक हैं। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार 22 सितंबर को दिल्ली में खुदरा प्याज की कीमत पचपन रुपये प्रति किलोग्राम थी, जो एक साल पहले अड़तीस रुपये प्रति किलोग्राम थी। मुंबई और चेन्नई में कीमतें अट्ठावन रुपये और साठ रुपये प्रति किलोग्राम तक पहुंच गई हैं। पाँच सितंबर से सरकार दिल्ली और अन्य राज्यों की राजधानियों में मोबाइल वैन और एनसीसीएफ तथा नेफेड के आउटलेट के माध्यम से पैंतीस रुपये प्रति किलोग्राम की दर से प्याज बेच रही है। खरे ने आगामी खरीफ प्याज की फसल के बारे में कहा कि पिछले साल की तुलना में काफी अधिक रकबा बढ़ा है। उन्होंने कहा कि आवक अगले महीने शुरू होगी और हमें उत्पादन संबंधी कोई चिंता नहीं दिखती है। सचिव ने अन्य commodity की कीमतों के बारे में भी बात की। खाद्य तेलों के बारे में उन्होंने हाल ही में आयात शुल्क में बढ़ोतरी के बाद कीमतों में वृद्धि को स्वीकार किया। उन्होंने बताया कि यह कदम घरेलू किसानों की सुरक्षा के लिए उठाया गया है। Bureau report, Market Times TV.